सभी दोस्तों का एक बार फिर से साथियों स्वागत है लोक संतों की एंटीबायोटिक सीरीज में। देखिए ये सीरीज आप लोगों को दिख रही है और देखने से आपको आइडिया लग रहा होगा कि सर वाकई यहां से सवाल बनता है। आप पिछले पेपर उठा कर देखेंगे तो यहां से आपको सवाल मिलेगा साथियों। और बड़े बड़े लोक संत हम लोग पढ़ के एग्जाम हॉल में चले जाते हैं, लेकिन एग्जाम में कहीं ना कहीं साथियों छोटा लोक संतों में हमें अटका के रख देता है। तो देखिए यहाँ पे मैंने यहाँ पे साथियों आप लोगों को चार, यहाँ पे पांच लोक संत है और पांच लोक संतों में से आपको सवाल बनने के चांस हैं। एक तरफ संप्रदाय का नाम लिख रखा है, दूसरी तरफ साथियों संस्थापक लिख रखा है, उसका संस्थापक कौन है। तीसरा मैंने जन्म लिख रखा है कि उसके संस्थापक का जन्म कहाँ हुआ। चौथा मैंने प्रधान पीठ लिख रखी है, प्रधान पीठ कहाँ है उस संप्रदाय की, और फिर लिख रखा है उस संप्रदाय का ग्रंथ कौन सा है। मेरे हिसाब से बात समझ गए। संप्रदाय का नाम, संस्थापक कौन है, जन्म कहाँ हुआ संस्थापक का, प्रधान पीठ कहाँ है और उसका ग्रंथ का नाम क्या है साथियों। तो आप जो साथी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लो, घंटी निशान दबा दो साथियों, ताकि ये लगातार आप लोगों को एंटीबायोटिक मिलती रहे, आपको तक मैसेज आते रहे साथियों। और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ये पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम पे उपलब्ध है साथियों। चार नोट्स अभी तक कंप्लीट हुए, चार नोट्स टेलीग्राम पे पड़े हुए हैं और नोट्स कंप्लीट होगा और डाल देंगे साथियों। और वे चारों नोट्स आप प्रिंट मंगवा सकते हो ताकि लिखने का आपका समय बचे। और साथियों आराम से आप देखो कितनी जगह छोड़ी हुई है, वहीं आप लोग नोट कर सकते हो। मात्र एक सौ अस्सी रुपए में डाक चार्ज सहित आपके घर पहुंच रहे हैं। चौरानवे छह सौ अट्ठासी चालीस दो सौ व्हाट्सएप मैसेज करना है आप लोगों को अपना मैसेज साथियों। नंबर ये होंगे, कोई दिक्कत नहीं, हमारी गारंटी है आपके नोट्स पहुंचेंगे साथियों, ठीक है, ये ध्यान रखें आप लोग। स्वागत आपका। देखिए परनामी संप्रदाय, पहले गीत बाद में गाऊंगा, पहले वैसे समझा दूं। देखो परनामी संप्रदाय हो गया, संस्थापक प्राणनाथ जी हो गए, जन्म जामनगर गुजरात में हुआ और पन्ना मध्य प्रदेश में साथियों इनकी प्रधान पीठ है। कुजलम स्वरूप इनके क्या है, ग्रंथ है। आपने सर रहने वाले जामनगर गुजरात के, पन्ना मध्य प्रदेश में प्रधान पीठ, फिर हमें राजस्थान में क्यों पढ़ रहे हैं? मित्रों राजस्थान में इसको मानने वाले लोग हैं, वे ध्यान रखना कहाँ रहते हैं, आदर्श नगर जयपुर में रहते हैं। कहाँ रहते हैं? आदर्श नगर जयपुर रहता है, आपको पता होना चाहिए। तो दोबारा देखिए संत, मैं दोबारा बोल रहा हूं साथियों, कुजलम स्वरूप ने कहा जाम लगा गुजरात में तो प्राण निकले पन्ना मध्य प्रदेश में। कुजलम स्वरूप ने कहा जाम लगा गुजरात में तो प्राण निकले पन्ना मध्य प्रदेश में। क्या कहा? कुजलम स्वरूप ने कहा जाम लगा गुजरात में तो प्राण निकले पन्ना मध्य प्रदेश में। समझ गए? कुजलम स्वरूप रचनाकार साथियों, जामनगर गुजरात में जन्मे, प्राणनाथ जी जन्मे, पन्ना मध्य प्रदेश में प्राण यानी पन्ना मध्य प्रदेश में प्रधान पीठ है और परनामी संप्रदाय होगा साथियों, ठीक है। बड़े संत हैं ये, ध्यान रखना, आप लोगों के मैटर याद नहीं होता है लेकिन मैं तरीके याद करवा रहा हूं। अलखिया_संप्रदाय मित्रों, अलखिया_संप्रदाय के संस्थापक है, उनका नाम है संत लालगिरी। रहने वाले कहां के हैं? चूरू के। प्रधान पीठ कहां है? बीकानेर में। ग्रंथ कितने हैं? दो, कुंडलीय और अलख स्तुति प्रकाश। अलख स्तुति प्रकाश को फिर भी पहचान जाएंगे क्योंकि अलखिया_संप्रदाय है, लेकिन कुंडलियों को नहीं पहचानेंगे। अब देखो एक नंबर पे कुंडलिया बोलेंगे, दो नंबर पे संत लालगिरी बोलेंगे, तीन नंबर पे चूरू बोलेंगे, चार नंबर पे बीकानेर बोलेंगे और पांच नंबर पे अलखिया_संप्रदाय बोलेंगे। कैसे बोलेंगे साथ देखिए, कुंडली ने कहा संत लालगिरी चूरू से चले, संत लालगिरी चूरू से चले, अलख जगाई बीकानेर में। अलख मतलब अलख या संप्रदाय। कुंडली ने कहा संत लालगिरी चूरू से चलाए, चूरू से चले, अलख जगाई बीकानेर में। कुंडली ने कहा संत लालगिरी चूरू से चले, अलख जगाई बीकानेर में। अलख का मतलब अलग ही संप्रदाय, कहां जगाई? बीकानेर में। प्रधान पीठ कहां है? बीकानेर में। चले कहां से? चूरू से। ये गलती मत कर देना, नाम से अलखदास ऐसा लगेगा यार जैसा संप्रदाय का नाम वैसे सर ने कहा है कि जैसे संप्रदाय का नाम वैसे ही संस्थापक होंगे, कहीं तुम अलग ही संप्रदाय संस्थापक अलखदास कर जाओ, गलती हो जाएगी साथियों। क्लियर। नवलदासी, देखो नवलदासी में सीधा सा है, नवलदासी संप्रदाय हो गया, संस्थापक नवलदास हो गए साथियों, ठीक है। रहने वाले कहां के हो गए? नागौर हो गए। प्रधान पीठ कहां हो गए? जोधपुर, ठीक है। तो नवलदासी संप्रदाय हुए, संस्थापक नवलदासी, रहने वाले नागौर के, प्रधान पीठ जोधपुर के, और ग्रंथ का नाम हो गया नवलेश्वर अनुभव वाणी। नवलेश्वर अनुभव वाणी, नवलेश्वर अनुभव वाणी नाम से ही लग रहा है नवलेश्वर अनुभव वाणी। तो नवलदासी संप्रदाय, संस्थापक नवलदास, रहने वाले नागौर के, प्रधान पीठ जोधपुर में, और ग्रंथ का नाम हो गया साथियों नवलेश्वर अनुभव वाणी। क्लियर। गूदड़ संप्रदाय, देखो गूदड़ी एक वस्त्र होता है साथियों, और घरों में फटे पुराने कपड़े होते हैं, उन्हें काट काट के काट काट के सिलाई करके हम लोग साथियों वस्त्र बनाते हैं, और दांतड़ा से काट काटते हैं। और हमारे घरों में तो गद्दे हैं सब, हमें कहाँ जरूरत है, बेचारे संत लोग हैं उनको जरूरत है। तो क्या कहेंगे हम लोग? भीलवाड़ा के दांतड़ा से संत लोग गुदड़ी बनाते हैं। गुदड़ी मतलब गुदड़ी एक वस्त्र है, और गुदड़ी के तौर पे उसके संत लोग ओढ़ते हैं साथियों, उसे गूदड़ संप्रदाय बोला है। क्या कहा मैंने? भीलवाड़ा के दांतड़ा से संत लोग गुदड़ी बनाते हैं। भीलवाड़ा के दांतड़ा से संत लोग गुदड़ी बनाते हैं। क्या कहा मैंने? भीलवाड़ा के दांतड़ा से संत लोग गुदड़ी बनाते हैं। भीलवाड़ा दांतड़ा, संत लोग संतदासी क्या बनाते हैं? गुदड़ी। यानी संप्रदाय कौन सा होगा मित्रों? गूदड़ संप्रदाय हो गया। क्लियर। सवाल पूछता है, मजा आ रहा होगा, और मजा आ रहा हो तो साथियों चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी निशान दबाना, लाइक और कमेंट करके साथियों सर का हौसला जरूर बढ़ाना है। निष्कलंक संप्रदाय मित्रों, चोपड़ा एक झीली पढ़ाई मैंने आप लोगों को, और चोपड़ा एक मैंने हस्तकला भी करवाई थी आप लोगों को, जो आपके कलात्मक लकड़ी के साथियों आप लोगों को बॉक्स होता है उसे हम लोगों ने चोपड़ा बोला। मावा होता ही है, और मावा को हम जमाने के लिए एक बर्तन काम में लेते हैं। मावा को जमाने के लिए क्या लेते हैं हम लोग? एक बर्तन काम में लेते हैं साथियों, ठीक है। लेकिन हम कैसे कहेंगे, क्या देख दोबारा देख क्या कहेंगे हम लोग? ये देखिए निष्कलंक संप्रदाय साथियों, साबला गांव डूंगरपुर के चोपड़ा में क्या कहा मैंने? साबला गांव डूंगरपुर के चोपड़ा में मावा रखते हैं। साबला गांव डूंगरपुर के चोपड़ा में मावा रखते हैं ताकि निष्कलंक रहे, मतलब उसके कलंक नहीं लगे। साबला गांव डूंगरपुर के चोपड़ा में मावा रखते हैं ताकि निष्कलंक रहे, यानी मावा रखते हैं संत माव जी संस्थापक। कैसा रहे? निष्कलंक, संप्रदाय का नाम निष्कलंक। कहां का है? साबला गांव डूंगरपुर का।
डूंगरपुर में किसमें रखते हैं? चोपड़ा। चोपड़ा क्या होगा रचना साथियों। मैं यही कह रहा हूं, raithan आपके साथ हमेशा बना हुआ है, ashokkumarmeena हमेशा बना हुआ है साथियों। हमारा परिवार का सदस्य बनी, कहीं पछताना ना पड़ जाए और मेरी बातों में नहीं आना पे वाकई लगे कि गुरुजी वाकई सही कह रहे हैं कि पछताना ना पड़ जाए बाद में साथियों। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और PDF आप टेलीग्राम से ले लें साथियों, यहां से मंगवा लें, प्रिंट निकलवा लें, कोई दिक्कत नहीं। दीपावली का सीजन चल रहा है, एक सौ अस्सी रुपए में प्रिंट आपके घर पहुंच रहे हैं, चार प्रिंट तैयार हुए, राज्य व्यवस्था बहुत जल्दी तैयार होगी, उसको भी साथियों टेलीग्राम पर डाल दिया जाएगा। धन्यवाद, राम राम साहब।